हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज की वीडियो मैं आपको फिजिक्स क्लाश टोयल का जो कोश्चन बताऊंगा वो दुहचार आठ ग्यारा बारा तेरा सट्रा सोल अठार इतने साल बोट पर इच्छा मैं आ चुका है मैं आपको इसी तरीकी के प्रस प चैनल को सब्सकाइब नहीं कर सब्सकाइब करके अबल नोटिपिशन आपके मुबाइल पर फ्री में मिल सके तो आए देखते हैं कौन सा कोश्चन है जो लगातार तीन तीन छे एक सात वरसों से आ रहा है इसको मैं आपको अच्छे समझा देखना ताकि कोश्चन आपका त किर्दार कि स्कर्ड़िटा की परिवासा लिखें तो दोनों कोश्यन अलग भी आसकता लेकिन मिल क भी आसकता है लोओं आंसर्म ठीक है तो पहले बताना किसी रिडियो एक्टिपादार का अी तौर अक्टिव पर तो इसमें लिखोगे है या वह समयंतराल है जिसकी अंतरगत किसी रेडियो एक्टीव पदाट की मात्रा अर्थार्थ उसके पर्माणों नाभिकों की संख्या रेडियो एक्टीविक्टन के पश्चाथ अपने प्रारंबिक मानकी आधी रह जाती है फिरसे एकलो यह वह समयंतराल है जिसके अंतरगत किसी रेडियो एक्टिव पदात की मात्रा अथार उसके परमाडवों नाभिकों की संख्या रेडियो एक्टिव विगटन के पश्चात अपने प्रारंबिक मान की आधीर जाती है उस रेडियो एक्टिव पदात की अरदायू कहलाती है ठीक है उसे रेडियो पदात कर दाई उसकातार पर फिर सेकेंड में आप रेडियो एक्टिव पदात की सक्रीता की परिवासा ने तो आप हेडिंग डालोगे रेडियो एक्टिव पदात की सक्रीता इसमें लिखोगे इसी छड़ रेडियो एक्टिव पदात की सक्रीता अथवा विगटन की दर उस प्रतिदर्श में उपस्तित पदार्थ के परमाड़ों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होती है अथार माइनस बियन अपॉन डिटी इस प्रपोर्शनल टू एंड क्लियर है तो यह देखलो सबसे पहले आपको लिखना है किसी रेडियो एक्टी पदार्थ के अर्दायू स सेकेंड़ रेडियो एक्टी पदात की सक्रिता अथ्वा विर्टन की दर उस पतिदर्श में उपस्तित पदात के परमाड़ों की संख्या के अनुक्रमानुपाती होती है अथार माइनस टीन अपॉन डिटी इस पर क्वेश्टनल टू एंक्लियर है अगर आप यह इतना लि पड़े वह भी 60 प्लाइस राम से क्रॉस कर सकते हो तो और अगर ऐसे वीडियो सभी सब्सक्राइब करकर बेन नोटिपिशन रहे इससे आपको क्लास टल कि आने वाले सभी वीडियो से नोटिपिशन मिलती रहे अगर वीडियो पसंद है लाइक करो और दोस्तों को सिह करो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हीन जय भारत